एक दिन एक हीरन टहलते टहलते ना जाने कौन से रस्ते पर भटक गया था और वो किसी दूसरे जंगल ही जा पोचा और वो खुद भी हैरान हो गया था मैं कहां आ गया और चलते ही चलते उसे रास्ते में एक और नई हीरन मिली वो देखते ही समझ गई थी कि ये तो इस जंगल की नहीं है तुम तो इस जंगल की नहीं हो तुम कहां से आए हाँ भाई मैं अपने जंगल का रास्ता भट गया हूँ और मैं वापस जाने का रास्ता देख रहा हूँ ओ, तो ये बात है, तो फिर तुम बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, क्यूंकि इस जंगल में बहुत सारे जंगली जानवर हैं और वो जंगली जानवर दूसरों को मार कर खा जाते हैं और तुम्हें उन जंगली जानवरों ने देख लिया तो वो तुम्हें भी मार के खा जाएंगे मेरा तो तुम्हें बताने का फर्स था, मैं चलता हूँ और इतना कहकर वो काली हिरन वाँ से चली जाती है हम यूही मुझे डरा रहा है मैं इस जंगल से अभी नहीं जाऊंगा मैं पूरा जंगल देख कर जाऊंगा और ये सोचकर हीरन थोड़ी आगे बढ़ती है और सेर को शोते हुए उसकी पूँच पर पैर रख जाता है और सेर उठकर जोर से गुर राता है हम तुमारी इतनी इम्मत कि तुम मुझ़ पर पैर रखो और हीरन बेशारी डर के मारे सुकर जाती है और इधर अधर देखने लगती है और तब ही वो तुरंद भाگ पड़ती है और इतनी तेजी से भागती है कि शेर उसके पीछे ही पड़ जाता है और हीरन भागते भागते अपने जंगल के पास पहुच जाती है लेकिन शेर महराज भी कहां कम दोड़ते थे वो भी उसको मोही मार देते हैं और शेर हीरन को मार कर वो देखता है उसके जंगल में काफी सारे हीरन है और शेर देखकर वहां बोलता है अरे वा, इस हीरन के जंगल में तो काफी सारी हीरन हैं, यहां तो बहुत ही मज़ा आएगा और वो शेर एक एक करकर उस जंगल की हीरनों को मार डालता है और वहां मजे से खाता है और उस जंगल की सारी हीरने उस शेर से परेशान हो जाती है, और तब ही वो सारी हीरने इखटा होकर उस शेर के पास आती है और उस शेर से कहती है बेडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें